हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके सामने वेजिटेवल थाली बनाने जा रही हूँ इसमें हम पांच रेसिपी शेयर करूंगी तो इसे बनाने के लिए देखे किस तरह से बनाते हैं सबसे पहले हम खीर बनाएंगे उसके बाद बेड़ाई बनाएंगे यह मैंने खीर के लिए दो लीटर दूद लिया है फुल क्रीम दूद लिया है इसे हम उबलने के लिए रख देंगे यह मैंने वन फॉर्थ कप चावल लिए चावल को मैंने अच्छे से दोकर पानी में भिगो दिया है ब्लकुल साफ कर लिए है 15-20 बदाम और 2 टेविल स्पून मैंने पिस्ता लिया है पिस्ते को और बदाम को मैंने पानी में भिगो के रख दिया था यह इच्छे से फूल गए है इंकम छिलका अटाकर बारी कट कर लेंगे यह मैंने बारी कट कर लिए अब दूद में उबाला गया है तो इसमें हम चा इसमें बदाम और पिश्ता डाले है केसर में बाद में डालूँ गी केसर में भीगो के रख्की हुई है थोड़ी सी बीच बीच में चलाते रहेnhाएंगे जब तक हमारी खीर बनकर तयार होती है तब तक हम बेड़े की तयारी कर लेंगे बेड़े हम पांस तरह के आटे को मिक्स करके बनाएंगे इसके लिए मैंने 1 कप गेहूं का आटे लिया है 1 कप सूझी 1 कप मैदा 1 कप उड़त की दाल 1 कप बेशन ये चार मेने हाफ आफ लिये और गेउं का आटा एक कप मसाले आवशकता के साब से यूज़ करेंगे आदा चमच अजवाएन 1 फोर टी स्पून हिंक पाउडर और ये पानी लिया आवशकता के साब से यूज़ करेंगे अब एक बर्तन में पांचो तरह का आटा मिक्स कर देंगे मैदा, बेशन, सूजी, डाल का आटा, गेहुं का आटा, सारे आटे इसमें हम मिक्स कर देंगे अब ये मैंने पांचो तरह के आटे एक जगे मिक्स कर लिए है इसमें हम हिंक पाउडर ये भी डाल देंगे 1-4 teaspoon, half teaspoon अजवाईन लीथी ये भी डाल देंगे अब हम इसमें मसाले डालेंगे अधा चमच सुखा धनीया अधा चमच नमक अधा चमच लाज मिर्ची पाउडर 1-4 teaspoon हल्दी पाउडर अब इसमें हम 2 टेविल स्पून घी डालेंगे और पानी के साथ इसका डो तयार करेंगे जिस तरह से पूरी का डो तयार करते हैं इसी तरह से करना है इन सब को मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल कर इसका डो तयार कर लेंगे जिस तरह से हम सिंपल पूरी का डो तयार करते हैं इसी तरह से हमें इसका भी डो त्यार करना है और कम से कम आदा घंटे के लिए हम इसे दो लगा कर ढखके रखेंगे अब ये डो त्यार हो गया है एच चमच गी लगा कर इसको अच्छे से मसल मसल कर हम चिकना कर लेंगे बिल्कुल और आदा घंटे के लिए हम इसे ढख के रखेंगे तब तक ये डो सेट हो जाएगा अच्छे से बेड़े बनाने के लिए तब तक हम बाकी की तयारी कर लेंगे अब ये डो भी हमारा लगकर तयार हो गया है इसे में ढख के रख दूँगे अब खीर चेक कर लेंगे हम केसर डाल देंगे केसर अब ये खेसर अब ये खीर ही भी बहुत अच्छे से पख गई है अब हम इसमे थोड़ा सा इलाइची पौडर डालेंगे हाफ टी स्पून यह मैंने पहले से पीस के रखा हुआ है और अपने टेस्ट से चीनी डालेंगे मैंने वन फोर्थ कप डाली है आप अपने टेस्ट के साफ से कम जादा भी कर सकते हैं चीनी को पिगलने तक हमें इसे एक बार पकाना आए उसके बाद हम इसकी गैस बंद कर दे इसमें वन टेवर स्पून घी डालेंगे घी को मेल्ट होने देंगे वन फोर्थ टी स्पून इसमें मैंने हिंग पाउडर डाला है थोड़ा सा अध्रक और दो हरी मिर्च बारी कट की हुई आधा चमच जीरा एक चमच सूखा दनिया आधा चमच हल्दी पाउडर आधा चमच लाल मिर्ची पाउडर नमक स्वाद अनुजार आधा चमच बीट रूट का पाउडर ये रेड फूड कलर है ये होममेड है इसकी रेसिपी में पहले शेयर कर चुकी हूँ इसका कलर बहुत अच्छा आता है अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगा देगी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च य ये सिर्फ मैंने कलर के लिए डाली है अब इसके बाद टमाटर डालकर अच्छे से भूनेंगे जब टमाटर भून जाएंगे ता हम इसमें उबले हुए आलू क्रश करके डालेंगे ये मैंने एक बाउल आलू उबले हुए क्रश करके डाले हैं इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और भून लेंगे दो ती मिनट तक जब ये अच्छे से भून जाएंगे तब हम इसमें पानी आड़ करेंगे अब ये आलू बहुत अच्छे से पक गए हैं बहुत अच्छे से भून गए हैं अब हम इसमें पानी डालेंगे जितने भी आपको पतली या काड़ी रखनी है उसके इसाब से इसमें हम पानी अड़ कर देंगे और इसे हम पकने देंगे तब तक हम दूसरी सबजी भी छोग देंगे दूसरी सबजी की तयार कर लेंगे वो हम काशिफल बनाएंगे खट्टा मीटा अचार वाला इसके लिए मैंने ये कुकर लिया आए इसमें हम बन डेवल स्पून घी डालेंगे आदा चमच मेथी के दाने थोड़ा सा अद्रक और दो हरी मिर्च डाल देंगे हल्दी पावडर आदा चमच एक चमच सुखा दनिया आदा चमच लाल मिर्ची पावडर नमक स्वाधन नुसार और टू टेवल स्पून इसमें हम चीनी डालेंगे चीनी की जगा गुड़ भी डाल सकते हैं वन टेवल स्पून हींका चार हींका चार या फिर कच्ची आमी भी डाल सकते हैं उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इन सब को डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे उसके बाद ये मैंने आदा किलो काशिफर लिया है काशेफल को छिलकी सहीद कट किया है और अच्छे से धोली आ है छोटे पीसों में कट करके अब हम इसमें मिक्स करेंगे अच्छे से उसके बाद इसे हम धक्के पकाएंगे अब ये ढक्के पकाएंगे हम, अच्छे से मिक्स हो गई है, तब तक हम रायता बना लेंगे जब तक हमारी सबजी पकती है ये मैंने दही लिए आदा लिटर, इसे मैंने एक सार कर लिया है रही से, इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, आदा चमच लाल मिर्ची पावडर, थोड़ा सा साधा नमक डालेंगे अपने टेस्ट के साब से, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, म अब हम इन सब को mix कर लेंगे आपको जितना पतला या गाड़ा रखना है उसके साब से पानी mix करेंगे अब हम इसमें बूंदी भी डाल देंगे अब ये रायता हमारा बनकर तयार हो गया है अच्छे से mix कर लेंगे अब ये रायता भी हमारा बनकर तयार हो गया है सबजी चेक करेंगे अब हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे अमचूर पाउडर नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें हमने अचाय डाला है थोड़ी सी कसूरी मेथी हम आलो की सबजी में डालेंगे और थोड़ी सी हम वरादनिया भी चाहिं। इससे मिक्स कर देंगे थोड़ी से मिने आलू की सब्झी में थोड़ा सा गरम मसाला भी ढलेंगे। हम बेड़ा ही बनाएंगे इसके बाद, अब यह हमारी खीर भी तयार हो गई है, खटा मीठा अचार वाला काशिफल, बूंदी का रायता, और यह आलू की कड़ाई वाली सब्जी, और यह मैंने ओईल को गरम होनी के लिए रख दिया है, सबसे पहले हम चार बेड़ा ही आली है मैंने, अब चिकनाई लगाकर इने हम बेल लेंगे, जिस तरह से पूरी बनाते हैं, इस तरह से हम इने भी बनाएंगे, ये बहुत ज़्यादा क्रस्पी बनती है, गरम ही खाने में अच्छी लगती है, इने हम किसी भी मील में बना सकती है, जाज़तर वैसे ब्रेक Var पास्ट में बनाई जाती है अब यह मैंने चार पूरियों को बेल लिया है इसे हम एक करके डालेंगे और गोल्डन होने तक अलट पलट करते हुए शेकेंगे कि दो तीन जितनी भी एक बार में आये आसानी से उतनी डाल देंगे यह लट पलट कर दिये मैंने अब यह सिक्के ही है इसे हम बार निकाल लेंगे बाकी की भी जैसे सिक्ती रहेंगे हैं हम बार निकालते रहेंगे और इसी तरह से हमें सभी बेड़ा ही बनानी है रायता, काशिफल, आलू की सबजी, खीर, स्टफ मसाला मिर्ज और यह मैंने बेड़ा ही सबचीज हमारी बनकर तयार हो गई है अब यह मारी वन मिल थाली बनकर तयार हो गई है वेज थाली थैंक यू